फ्रेंड्स, welcome आप सभी का मेरे YouTube channel SK video and photo editing पर। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में वन क्लिक में हम किस तरह से background change करते हैं और वन क्लिक में किस तरह से फोटो की फिनिशिंग करते हैं, ये सब आज की वीडियो में सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं और सीखते हैं। फ्रेंड्स, मेरे पास एक इमेज है जिसमें मैं वन क्लिक में फिनिशिंग करके दिखाऊंगा और इसकी बैकग्राउंड वन क्लिक में डिलीट करके दिखाऊंगा। तो आप भी इसी तरह कोई अपनी इमेज ओपन कर लेना photoshop में। और हमें सबसे पहले करना क्या है, यहाँ लेयर बॉक्स में जाके डबल क्लिक करेंगे, इसका ये लॉक यहाँ से हटाएंगे और यहाँ पे ओके करेंगे। तो इस तरह से हमारी इमेज में लॉक हट जाएगा। इसकी हम एक डुप्लीकेट कॉपी तैयार करेंगे। कीबोर्ड से कंट्रोल जे प्रेस करेंगे तो एक कॉपी तैयार हो जाएगी। अब फ्रेंड्स, हमें यहाँ फिल्टर में जाना है और यहाँ से हमें इमेजनोमिक पोर्ट्रेचर फिल्टर यूज़ करना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमें अपनी इमेज को कंट्रोल प्लस से जूम करना है इस तरह से। अगर आपकी ये प्रीव्यू में एक दिखाई दे इस तरह से, तो आपको यहाँ दो पे क्लिक कर देना इस पे। और आप देख सकते हैं हमारी ऊपर वाली इमेज ओरिजिनल है और नीचे वाली में ये फिल्टर ऑटोमेटिक इस तरह से लग चुके हैं। अब हम फ्रेंड्स इसकी ब्राइटनेस और कंट्रास्ट बढ़ाएंगे। यहाँ से ये ब्राइटनेस बढ़ाएंगे इसकी थोड़ी इस तरह से। आप अपनी इमेज के अनुसार यहीं से सब कुछ कर सकते हैं। और फिर हम इसका कंट्रास्ट यहाँ से बढ़ा सकते हैं इस तरह से। फ्रेंड्स, यहाँ से वार्मथ भी हम इसकी बढ़ा सकते हैं। जैसे इसमें अब ये ज़्यादा हो चुकी है तो यहाँ से अगर आपकी इमेज में ज़्यादा रेडनेस है तो यहाँ से कम कर सकते हैं इस तरह से। अब फ्रेंड्स, सॉफ्टनेस भी हम यहाँ से इसका बढ़ा सकते हैं इस तरह से। जितना आप चाहे उतना अपनी इमेज के अनुसार यहाँ से बढ़ा सकते हैं। मैं इसको फ़िलहाल इतना ही रखूँगा। यहाँ से शार्पनेस भी आप इसकी कम ज़्यादा कर सकते हैं इस तरह से। फ्रेंड्स, ये सब होने के बाद यहाँ से इसका लुमिनेंस भी हम बढ़ा सकते हैं। यहाँ से इसका सैचुरेशन भी हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। पिक्चर में देख के आप अपनी इमेज के अनुसार यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, फाइन टोन यहाँ से हम ऊपर से इस तरह से बढ़ा सकते हैं इसकी। और यहाँ से हम थ्रेशोल्ड भी इसका बढ़ा सकते हैं। आप इमेज में देख सकते हो, जैसे अभी ये आंखों के नीचे कालापन सा दिखाई दे रहा है। अगर मैं इसका थ्रेशोल्ड ज़्यादा कर देता हूँ तो ये इस तरह से रिमूव हो जाएगा। और फ्रेंड्स, यहाँ से आप अपनी इमेज के अनुसार एक दो बार चेक करके अच्छे से यहाँ से एक ही फिल्टर के द्वारा इसमें सब कुछ कर सकते हैं। और फिर यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है।
फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमारी इमेज में ब्राइटनेस, कंट्रास्ट और शार्पनेस इसमें एक ही फिल्टर से हो गई है। अब जैसे मेरे पास ये पहले वाली इमेज है, आप पहले वाली देख सकते हैं और अभी की ये है फिल्टर यूज़ करने के बाद। इस तरह से हम अपनी इमेज में वन क्लिक में ब्राइटनेस, कंट्रास्ट और फिल्टर और शार्पनेस बहुत आसानी से कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स, इसकी हम बैकग्राउंड भी वन क्लिक में चेंज बहुत आसानी से कर सकते हैं। अगर आपकी इमेज इसी तरह से प्लेन बैकग्राउंड पे है तो यहाँ से मैजिक टूल लेंगे और यहाँ पे एक बार क्लिक करना है बैकग्राउंड पे। इस तरह से ऊपर आपको टॉलरेंस 32 ये डिफ़ॉल्ट होता है, इसी को रखना है और फिर शिफ्ट प्रेस करके कीबोर्ड से फिर से हमें इस तरह से इसको क्लिक करना माउस से ताकि ये पूरी बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर ले। अब फ्रेंड्स, इसको हमें इन्वर्स करना है। अपने कीबोर्ड से आल्ट दबा के और एक बार एस और आई प्रेस करना है तो ये हमारी इमेज का सिलेक्शन बन जाएगा। अब हमें माउस से राइट क्लिक करके और इस पे फैदर पे क्लिक करना है। अपनी इमेज के अनुसार इस पे फैदर लगाएंगे। जैसे मैं इस पे तीन का रखता हूँ और यहाँ पे ओके करेंगे। अब फ्रेंड्स, अपने कीबोर्ड से एक कॉपी तैयार करनी है, कंट्रोल प्रेस करके और जे प्रेस करेंगे तो ये हमारी एक कॉपी तैयार हो जाएगी। अब आप देख सकते हैं ये हमारी इसकी background remove हो चुकी है और इसमें हम अपनी कोई भी बैकग्राउंड लगा के और इस फोटो को तैयार करके इसका प्रिंट आउट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.